आज के इस वीडियो के अंदर में हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश प्रीमियम लीग का जो मैच होने वाला है सी सी एच वर्सेस यहाँ पे। आज के इस वीडियो के अंदर में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे बांग्लादेश प्रीमियम लीग का जो मैच होने वाला है सी सी एच वर्सेस यहाँ पे सी ओ वी के बीच में, जो कि चट्टोग्राम चैलेंजर्स वर्सेस यहाँ पे कोमेला विक्टोरियंस के बीच में होने वाला है। यहाँ पर जो इस मैच की पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी, कौन सा बल्लेबाज आपको किस नंबर बल्लेबाजी करने वाला है, कौन सा गेंदबाज आपको पूरे कंप्लीट ओवर की गेंदबाजी करके देने वाला है, क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, यहाँ पर पिच रिपोर्ट क्या रहने वाली है एंड यहाँ पर कौन सी टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ यहाँ पर स्मॉल लीग में आपको कौन से प्लेयर को लेके जाना है एंड जीएल में आपको कौन से प्लेयर को डिफरेंशियल के तौर पे ट्राई करना है, जिसमें आपको दो से तीन प्लेयर रिस्की भी बताऊंगा, जिसे अगर आप ट्राई करते हो जीएल की टीम में तो यहाँ पर आप काफ़ी शानदार विनिंग करने वाले। इस वीडियो को आपको पूरे लास्ट तक देखना है, जिससे कि फुल इन्फॉर्मेशन लेके आप खुद से भी एक बेहतरीन टीम बना पाओ और काफ़ी शानदार विनिंग यहाँ पे कर पाओ। देखो अब यहाँ पर वीडियो को हम कर लेते हैं स्टार्ट। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो भाई तो जुड़ जाना। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको लिंक दे दिया गया है, अब वहाँ पर क्लिक करके फटाफट से जुड़ जाना। आपको आपको जुड़ने से फ़ायदा क्या होगा, जब आओगे आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप देखोगे पहले से बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, जहां पर आप देखोगे कोई भी मैच होता है वहां पर और फ्री कोई मैच होता है, जहां पर यहां पर पच्चीस हज़ार का बिल्कुल फ्री मैच है इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के कॉन्टेस्ट में, तो आपको फ्री में भी कॉन्टेस्ट खेलने का मौका दिया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो इस मैच के रिगार्डिंग जो हमारी फाइनल टीम बनकर तैयार होती है, सबसे पहले यहाँ पर सेंड कर दी जाती है, जिससे कि मैं खुद इस मैच में पैसा लगाने वाला हूँ, तो आप भी लगा सकते हो, मेरी टीम के साथ खेल सकते हो। तो आपको जुड़ के रहना है, वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिंक दे दिया है, फाइनली जाकर वहाँ पर क्लिक करके ज्वाइन जरूर से कर लेना। अब दोस्तों बात करें अपने टीम के बारे में, उससे पहले देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करूंगा और हर एक प्लेयर के बारे में बताता चलूंगा कि कौन सा प्लेयर क्या कुछ रिकॉर्ड रखता है, कौन से प्लेयर को स्मॉल लीग में ले जाना है और कौन से प्लेयर को ग्रैंड लीग में ले जाना है, क्या कुछ रिकॉर्ड रखता है, सब कुछ बताऊंगा। देखो उससे पहले क्या रहने वाली हमारी पिच रिपोर्ट। देखो सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पर शेरे बंगला स्टेडियम है और इंटरनेशनल स्टेडियम है, जहाँ पर यह मुकाबला खेला जाने वाला है, तो इस चीज़ का ध्यान देना। यहाँ पर होता क्या है मेरे भाई, देखो जब भी ये मुकाबले खेले गए यहाँ पर, तो आप देखोगे यहाँ पर इस पिच पे आप देखोगे पिच जो है बैलेंस नजर आने वाली, जहाँ पर बल्लेबाजी बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों को अच्छी मदद है, जहां पर आप देखोगे खासकर फास्ट बॉलर को अधिक विकेट मिलती है यहां पर इन कंपेयर टू स्पिनर। यानी आप उम्मीद कर सकते हो इस मैच में जो है इस पिच पे आपको जो बल्लेबाज हैं और गेंदबाज जो ऑलराउंडर हैं वो उन पर फोकस करके चलना है, क्योंकि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों हो रही है, बैलेंस्ड विकेट है। जब भी बैलेंस्ड विकेट होती है वहाँ पर जो बॉलिंग कर रहे हैं और बैटमैन कर रहे हैं मिडिल ओवर में, उनको काफ़ी सपोर्ट रहता है। तो यहाँ पर आप देखोगे फास्टर के लिए अच्छी विकेट है, यानी कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फास्ट बॉलर ही विकेट निकालेंगे इन कंपेयर टू स्पिनर। जब भी देखा गया है फास्ट बॉलर अधिक विकेट निकाल के ले गए हैं, मान के चलो स्पिनर ने पाँच विकेट निकाला तो यहाँ पर फास्ट बॉलर ने दस विकेट निकाला है। तो इस चीज़ को देखते हुए मैं आपसे यही कहूँगा कि अपनी टीम में ज़्यादा से ज़्यादा फास्ट बॉलर को पिक करके चलना इन कंपेयर टू स्पिनर, क्योंकि वहाँ पर ये फास्ट बॉलर अधिक विकेट निकालते हुए नजर आ सकते हैं। एवरेज स्कोर की बात हम करेंगे यहाँ पे। देखो दोस्तों 145 का आपको एवरेज स्कोर देखने को मिलता है, जहां पर आप उम्मीद कर सकते हो इस मुकाबले में, क्योंकि दोनों ही टीमें काफ़ी तगड़ी है। यहाँ पर खासकर कोमिला विक्टोरियंस की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और मुझे लगता है कि यही टीम जीत सकती है। और यहाँ पर आप देखोगे मोहम्मद रिजवान जैसे प्लेयर यहाँ पे खेलते हुए आपको नजर आएंगे। अब यहाँ पर स्कोर बन सकता है आपको 150 से लेकर 170 तक का स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। काफ़ी तगड़े प्लेयर खेल रहे हैं, तो यहाँ पर मैं अगर अच्छा खेल जाए तो यहाँ पर उम्मीद कर सकते हो कि एक डेढ़ सौ से लेकर यहाँ पर 170 का आसपास आपको स्कोर देखने को मिल जाए। अब यहाँ पे पहले मैंने आपको बता दिया कि बैलेंस्ड विकेट रहने वाली है, जो कि बल्लेबाजों और गेंदबाजों यानी कि रन भी बनते हैं और विकेट्स भी गिरती है। इस कंडीशन के पीछे है जहां पर मिडिल ओवर के बल्लेबाज यानी कि ऑलराउंडर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। एवरेज स्कोर मैंने आपको बता। अब हम बात करें अपनी टीम में कौन से प्लेयर को लेके जाना है। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करूंगा और हर एक प्लेयर के बारे में बताता चलूंगा। देखो मोहम्मद रिजवान आपको ओपन करते नजर आएंगे कोमेलिया विक्टोरियंस के साथ, या फिर विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं तो यहाँ पर एडवांटेज रहने वाला है। अगर कैच एक कैच पकड़ते तो आठ पॉइंट देके जाते हैं, एक स्टंपिंग करते हैं तो बारह पॉइंट देके जाते हैं। अगर तीस प्लस का भी स्कोर किया और यहाँ पर दो कैच पकड़ लिए तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं और काफ़ी शानदार पॉइंट हमें देके चले जाएंगे। तो देखो मैंने इनको पिक कर लिया। उस्मान खान यहाँ पर सी सी एच की तरफ से यानी जो आप चट्टोग्राम चैलेंजर्स की तरफ से ओपन करते आए थे पिछले मुकाबले में, और कई मुकाबलों में आपने देखा कि पाँच नंबर बल्लेबाजी कर रहे थे, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जब ओपन करते हैं और विथ यहाँ पर विकेट कीपिंग अगर करते हैं तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आपको मैंने पहले बता दिया कि जब भी कोई बल्लेबाज है जो कि विकेट कीपिंग करता है तो वहाँ पर बीस रन की पारी भी खेलता है तो यहाँ पर मोस्टली पच्चीस रन पॉइंट आपको दिख जाएगा, प्लस एक कैच पकड़ लेगा तो आठ पॉइंट, एक स्टंपिंग कर देगा तो बारह पॉइंट, यानी कह सकते हो कि एडवांटेज रहता है विकेट कीपिंग का। मैंने दोनों को ले रखा है। अब ये ओपन कर रहे हैं तो काफ़ी शानदार कर सकते हैं। पिछले मुकाबले में ओपन किए थे, जीरो पर आउट हो गए थे, तो यहाँ पर अभी परसेंटेज सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन अभी देखोगे आप बढ़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर दोनों प्लेयर को मैंने ले रखा है। अब ये दो दोनों प्लेयर हैं जो कि खास रहने वाले नहीं है, काफ़ी नीचे खेल रहे हैं। नंबर छः पे बल्लेबाजी करते आपको दिखेंगे दोनों ही दोनों अपनी अपनी टीम की तरफ से, तो उतने खास रहेंगे नहीं। आप चाहो तो जीएल में ट्राई कर सकते हो। देखो बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो लिटन दास आपको ओपन करते नजर आएंगे कोमेलिया विक्टोरियंस के साथ में, यानी मोहम्मद रिजवान के साथ ओपन करेंगे यहाँ पे लिटन दास, काफ़ी शानदार बल्लेबाज है। अभी तक पिछले मुकाबले में अच्छा कुछ कर नहीं पाए, लेकिन इस मैच में अच्छा कर सकते हैं, तो अभी के लिए मैं लेके चल रहा हूँ इनको, क्योंकि काफ़ी शानदार इंटरनेशनली बल्लेबाज है और यहाँ पर अपनी टीम की तरफ से ओपन करते हैं, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं और बाउंड्री पे बाउंड्री लगाते रहते हैं। तो यहाँ पर देखो कम गेंदों में भी अच्छी रन बनाने की क्षमता रखते हैं, मैंने इनको ले रखा है। आफिफ हुसैन की बात की जाए, यहाँ पर वन डाउन खेलते हुए नजर आएंगे चट्टोग्राम चैलेंजर्स की तरफ से, तो आप इनको ट्राई कर लेना। देखो यहाँ पर क्या है, पार्ट टाइम गेंदबाजी कभी भी कर सकते हैं, तो इनको मैंने ले रखा है। अब यहाँ पर देखो जसन चार्ल्स, ये अपनी टीम की तरफ से वन डाउन खेलते आपको नजर आएंगे, जो कि सीओवी की तरफ से वन डाउन खेलेंगे और पिछले मुकाबले में 101 रन की पारी खेली। हार्ड हिटर बल्लेबाज है, अगर चल गया तो मतलब कंटिन्यूसली आपको रन बनाता दिखेगा, अगर नहीं चला तो बहुत मतलब दस रन के अंदर में ही आउट होकर चले जाएंगे। यानी हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर हैं, कभी भी लंबा स्कोर कर सकते हैं, कभी भी जल्दी आउट हो सकते हैं, तो इन पर भरोसा करता हूँ मैं फिलहाल के लिए। अभी के लिए जिस तरह की मतलब ये टूर्नामेंट है जो कि डोमेस्टिकली में आप देखा जाए तो जसन चार्ल्स काफ़ी अच्छा करते हैं, आपको नजर आएंगे। देखो अभी इंटरनेशनल की बात की जाए, जसन चार्ल्स बहुत जगह फ्लॉप हो जाते हैं। देखो थर्टी प्लस का स्कोर करते करते ये आउट हो जाते हैं, लेकिन अभी के लिए अच्छा स्कोर कर रहे हैं और कंटिन्यूसली आपको रन बनाते दिख रहे हैं, तो मैं अभी के लिए ले चल रहा हूँ।
खुशदिल शाह की बात करें यहाँ पर देखो आपको कोमिला विक्टोरियंस की तरफ से नंबर चार पर बल्लेबाजी करते दिखेंगे और पार्ट टाइम गेंदबाजी पिछले कई मुकाबले में चार चार ओवर की गेंदबाजी भी किए थे और पिछले मुकाबले में आप देखा जाए रिसेंटली एक ओवर की गेंदबाजी की थी। तो यानी कह सकते हो कि बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी का, गेंदबाजी का एडवांटेज रहने वाला है। मैं इनको ले चल रहा हूँ। मैक्सो डोड काफ़ी नीचे खेल रहे हैं, नंबर चार पे खेल रहे हैं या फिर नंबर पाँच पे कभी कभी आ रहे हैं। अगर उस्मान खान ओपन करेंगे तो मैक्सो डोड नंबर चार पे खेलेंगे, अगर उस्मान खान नीचे आएंगे खेलने के लिए तो मैक्सो डोड ओपन करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि मैक्सो डोड एक ओपनर बल्लेबाज है। अभी के लिए मैं इनको नहीं ले रहा हूँ, क्या पता उतना स्कोर कर पाए ना कर पाए। पिछले कई मुकाबले में उतना ट्वेंटी प्लस का भी स्कोर इन्होंने नहीं किया है, तो मैं अभी के लिए इनको नहीं ले चल रहा हूँ। आप देखो यही जो है जीएल में अच्छे चॉइस रहेंगे, अगर ये ओपन करते हैं आप जीएल में ट्राई कर लेना, ठीक है। देखो एम मारूफ की बात की जाए, देखो सी सी एच की तरफ से यहाँ पर ओपन करते आपको नजर आएंगे, जो कि ओपन किए थे उस्मान खान के साथ, ठीक है। उस्मान खान खान के साथ ओपन किए थे, काफ़ी अच्छा स्कोर कर दिए थे। अब देखो पिछले मुकाबले में अच्छा स्कोर किया तो क्या पता इस मुकाबले में मौका मिले इनको ओपन करने का। ओपन करेंगे तो जीएल के लिए एक बेहतरीन चॉइस, क्योंकि ओपन कर रहे हैं और कभी भी अच्छे स्कोर कर सकते हैं। तो इनको अपने जीएल की टीम में ट्राई करना, रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है पर अगले मैच में शानदार स्कोर कर दिया था, तो अभी के लिए आप ले सकते हो जीएल के टीम में। मैं इनको अभी नहीं ले रहा हूँ, स्मॉल लीग की टीम में इन दोनों को प्रेफर नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि आप चाहो जीएल की टीम में ट्राई कर लेना। एम मारूफ को ओपन करते हुए नजर आएंगे आपको। ऑलराउंडर सेक्शन की बात की, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि जो पिच जो रहने वाली बैलेंस्ड विकेट है, तो यहाँ पर ऑलराउंडर का काफ़ी अच्छा रोल रहने वाला है। सुगाता हूँ आपको नंबर छः पे बल्लेबाजी या फिर पाँच पे बल्लेबाजी करते नजर आएंगे अपनी टीम की तरफ से। पूरे चार ओवर तो नहीं पर दो ओवर गेंदबाजी कंफर्म है, कर सकते हैं। एटलीस्ट कप्तान है टीम के, तो कभी भी अपने अपने आप को जैसे कि हार्दिक पांड्या करते हैं वैसे ही चार ओवर की गेंदबाजी भी कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, बल्लेबाजी से भी अच्छा मतलब खेला है, अच्छा खासा पॉइंट देके चले जाएंगे आपको। देखो यहाँ पर मुसद्दक हुसैन पिछले कई मुकाबलों में नीचे खेलने आ रहे थे और ओवर की कोई कम ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन पिछले मुकाबले में देखा जाए नंबर पाँच पे बल्लेबाजी करने चले आए और पूरे चार ओवर डाल दिया। तो इंपॉर्टेंट रहेंगे अपनी टीम की तरफ से, इनको मैं लेके चल रहा हूँ क्योंकि आपको पता है मिडिल ओवर के बल्लेबाज और गेंदबाज हमें लेके चलना है, क्योंकि जो कि शानदार परफॉर्मेंस करके दे सकें इस पिच के अकॉर्डिंग जो कि पिच रहने वाली है। कर्टिस कैम्पर को मैं नहीं ले रहा हूँ, अब क्यों नहीं ले रहा हूँ, देखो बॉलिंग से उतना अच्छा रिकॉर्ड रख नहीं रहे हैं, बैटिंग उनको मिल नहीं रही है, क्योंकि सी सी एच की जो टीम है वो भी काफ़ी तगड़ी है और वहाँ पर अच्छे अच्छे बल्लेबाज हैं जो कि सारी गेंदों को खेल जाते हैं और ये आते हैं नंबर छः सात पे, तो इनको इनसे भी नीचे आते हैं तो इतना मौका मिलता नहीं है। अगर जल्दी विकेट गिर गया तो कर्टिस कैम्पर अच्छा कर सकते हैं, बाकी मैं अभी के लिए इनको नहीं लेके चल रहा हूँ, ठीक है। बॉलिंग की बात की जाए, देखो जिसकी भी टीम पहले गेंदबाजी करे नीम शाह को तो लेके चलना ही चलना है, क्योंकि जिस इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब दो प्लेयर को हमें चुनना है, अब कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है ये मैं आपको बता दूँ। देखो तनवीर इस्लाम स्पिनर, जैसे मैं पहले मैंने बताया कि इस पिच पे फास्ट बॉलर को मदद है, तो मैं स्पिनर को उतना रिकमेंड नहीं करूँगा। आप चाहो जीएल की टीम में ट्राई करना कर सकते हो, क्योंकि जीएल की टीम में ज़्यादातर लॉजिक मतलब फॉलो नहीं करता। अभी के लिए मेहदी हसन राना, देखो ये जो है आप अपनी टीम की तरफ से आपको लास्ट में बॉलिंग करते नजर आएंगे और जो भी बंदा लास्ट में बॉलिंग करता है वो विकेट जरूर ले जाता है।
कंप्लीट चार ओवर करेंगे, अपनी टीम की तरफ से लास्ट में बॉलिंग करेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब यहाँ पर जो है और जो बहुत सारे प्लेयर आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि मुकेश चौधरी, यहाँ पर विकासन, यहाँ पर मुस्तफिजुर रहमान, जो कि इंटरनेशनली काफ़ी बेहतरीन गेंदबाज है। अभी फ़िलहाल के लिए मैं कहूँगा आप इनको ही लेके चलो, क्योंकि ये जो गेंदबाज है अपनी टीम की तरफ से लास्ट में बॉलिंग करेंगे, मैं इनको ही लेके जा रहा हूँ। देखो भले ही रिकॉर्ड नहीं अच्छा अच्छा रखते हैं, लेकिन इस वेन्यू पे विकेट इनको मिला नहीं है, अच्छा कर सकते हैं। कोमिला विक्टोरियंस की टीम मजबूत है, मैं इनको लेके चल रहा हूँ। अगर इनकी टीम ने अच्छा स्कोर कर दिया तो शायद से अगर फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करें तो अच्छा विकेट्स निकाल सकते हैं, तो इनको ट्राई किया। बाकी आप चाहो तो किसी और प्लेयर को लेना तो ले सकते हो, बाकी आप चाहो उस्मान खान को ड्रॉप करना कर सकते हो, कर सकते हो, लेकिन मैंने इनको ड्रॉप नहीं किया है। विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं और साथ में यहाँ पर जो है बल्लेबाजी टॉप ऑर्डर में कर रहे हैं, तो काफ़ी लंबा स्कोर भी कर सकते हैं। उस्मान खान काफ़ी बेहतरीन बल्लेबाज है, इस रिसेंटली फॉर्म इनका काफ़ी बेहतर है, कई मैचों में सेंचुरी लगा है, इसलिए मैंने इनको ले रखा है। देखो फाइनली अभी जो डेमो टीम बन के तैयारी हो रही है कुछ इस प्रकार से बन रही है, जहाँ पर आप बताऊँ मैं आपको कि जो कोमिला विक्टोरियंस की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, उसके फेवर मैंने टीम बनाई है। अब देखो इनके मैंने केवल आपको चार प्लेयर ले रखे हैं। अब देखो यहाँ पर ऐसे मैंने क्यों किया है, देखो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है ये टीम, अगर ये टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो यहाँ पर चारों लोग बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। यहाँ पर मुसद्दक हुसैन आपको बॉलिंग करते नजर आएंगे पूरे चार, यहाँ पर दोनों गेंदबाज अच्छे विकेट निकाल सकते हैं क्योंकि दोनों ही लास्ट में बॉलिंग करते हैं। अभी के लिए डेमो टीम है सिर्फ मेरी है, कैप्टनसी किसको देना है। देखो भाई अगर कैप्टनसी देना है तो खुशदिल शाह को दो, क्योंकि नंबर चार पर बल्लेबाजी और हो सके तो चार बार गेंदबाजी भी कर देंगे। अगर आपको लगता है कि यहाँ पर जो इनकी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे कप्तानी के लिए। वाइस कैप्टनसी की चॉइस भी मैं आपको बता दूँ, देखो यहाँ पर एम हसन और सुगाता हूँ, ये दोनों ही रहने वाले हैं। बाकी अब मैं बताऊँ आपको बल्लेबाजी सेक्शन में कि कौन से ऐसे बल्लेबाज है जिससे भरोसा कर सकते हो आप कप्तानी वाइस कप्तान के लिए। तो देखो मोहम्मद रिजवान यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन के बेहतरीन चॉइस, अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करती है या फिर चेजिंग भी करती है तो काफ़ी बेहतरीन रहने वाले हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि कौन सा बल्लेबाज, तो देखो यहाँ पर यहाँ पर लिटिन दास और उस्मान खान, उस्मान खान खासली आपको जीएल में, ठीक है। तो अभी के लिए स्मॉल लीग में आपको बता दूँ आपको, देखो कि मैंने कप्तानी दी यहाँ पर खुशदिल शाह को और मैं वीसी देके चल रहा हूँ सुगाता होम को कि बैट और बॉल दोनों से कंट्रीब्यूट करेंगे। और जीएल की और मिनी जीएल की बात की जाए तो यहाँ पर आप मोहम्मद रिजवान को स्पेशली मैं कहूँगा कैप्टन और वाइस कैप्टन से रखना, क्योंकि मैं एसएल में भी अगर कहूँगा कि मोहम्मद रिजवान ने अगर थर्टी प्लस का स्कोर किया और खुशदिल शाह भी ऐसे बल्लेबाज नंबर चार पर खेल रहे हैं, अगर थर्टी प्लस नहीं तो बीस का भी स्कोर इन्होंने किया और विकेट निकाल लिया, एक, एक विकेट निकाल लेंगे अगर गेंदबाजी से, तो यहाँ पर मोहम्मद रिजवान से अच्छे पॉइंट देके जाएंगे। इस कंडीशन को देखते हुए मैंने यहाँ पर इनको लिया है। तो डेमो टीम मैंने आपको दिखा दिया, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया है, जाके फटाफट से जुड़ जाना। अब एक चीज़ और बताऊँ आपको, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर अभी तक नए हो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, ताकि जब भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपको लेके आऊँ सबसे पहले आपको मिल जाए।